हेलो फ्रेंड्स, मैं महेश आपके और हमारे यूट्यूब चैनल Great Rajasthan से। तो फर्स्ट ऑफ ऑल, अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ये सब्सक्राइब बटन दिख जाएगा आपको चैनल पे, उस पर आपको क्लिक कर देना है और ये बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कर देना है ताकि हमारे चैनल पे कोई भी नया वीडियो अपलोड हो तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके।
नीचे का स्टैंड है, जो नीचे रखते हैं ना अपन टेबल पे।
स्टैंड स्टैंड है इसका।
हाँ, स्टैंड टेबल पे रखने का वो
ओके, इसको हटा दो।
नहीं, इसके ऊपर रखना पड़ेगा, इसका ये इसका वॉल माउंट स्टैंड आ गया।
इसका वॉल माउंट इसके अंदर ही है ना, ठीक है। और एसेसरी क्या क्या है?
एसेसरी
बॉक्स में ही है क्या?
बॉक्स में है, एक मिनट बता दो।
ये रिमोट और
रिमोट और सेल आता है, बाकी कुछ नहीं आता है।
इसी पावर केबल इसके लगी हुई है। एच डी एम आई वो केबल,
पावर केबल कनेक्ट आती है, एच डी एम आई वो अपने उसके साथ में आएगी, डिश के साथ।
अच्छा dish tv के साथ आएगी।
हाँ,
ये वॉल माउंट स्टैंड है इसका।
ये वॉल माउंट स्टैंड
एक बार इसको आगे से दिखा दूँ मैं एल ई डी को एक बार,
एक।
ताकि मैं वीडियो पॉज कर लूँ। अच्छी है लुकिंग मतलब, ठीक है।
हम्म।
तो कुल मिला के हमने इस टीवी को वॉल माउंटिंग करवा ली है और साथ में सेटअप बॉक्स जो कि dish tv का H D N X T setup box है वो भी अटैच कर दिया है। और इसके पिक्चर क्वालिटी और इसकी फ्रेम के बारे में बात करते हैं। इसकी जो फ्रेम है, जो पैनल है, वो बहुत ही बेस्ट पैनल है इसका और बहुत अच्छी sound quality and display quality बहुत अच्छी है। इसमें हमें दो H D M I port मिल जाती है, एक यू एस बी और साउंड मिल जाता है इसमें अच्छा। Ten watt into two speakers हैं इसके जो लो साइड में है, एक इधर और एक इधर, दो स्पीकर्स हैं। और एलसीडी में कोई भी ऑन ऑफ का बटन नहीं दे रखा, रिमोट से ही ऑन ऑफ होगी। और ये एलसीडी का पावर केबल है, ये dish tv का पावर केबल है। और साइड पैनल्स पे देख लेते हैं, इस साइड हमें कुछ भी नहीं मिल रहा है। और नीचे की तरफ स्पीकर्स हैं और, और इस साइड में हमें
दो H D M I port और एक U S B port हमें इस साइड में मिल जाती है।
H D M I U S B port और साउंड क्वालिटी के सारे फंक्शंस मिल जाते हैं। तो और साउंड इसकी जो डिस्प्ले क्वालिटी है वो बहुत ही दूसरी टीवीज़ के मुकाबले बहुत अच्छी है। ये देख लीजिए, इतनी one eighty degree resolution one seventy तक होता है या वन सिक्सटी तक होता है, वहाँ से भी देख रहे हैं तो एकदम क्लियरिटी आ रही है पिक्चर की। और एच डी है, बहुत अच्छी है। Thanks for watching. अगर ये टीवी आपको अच्छी लगे तो डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मिल जाएगा। Okay, thanks for watching.